दोस्तों क्या आपनों को बता है कि प्लेन आपस में टकराते क्यों नहीं है आपने कभी ने कभी तो यह सोचा ही होगा कि आस्मान में इतने सारे प्लेन उड़ते हैं फिर भी वह आपस में क्यों नहीं टकराते दरसल इसकी पीछी का कारण यह है कि प्लेन के अंदर कंट्रोल रूम बनाए जाते हैं उन्हें बताया जाता है कि यदि उनके आज पास कोई और प्लेन उड़ रहा है तो उनको अलग-अलग उचाई में प्लेन उड़ाने को कहा जाता है यदि पहला प्लेन 28,000 फीट पर उड़ रहा होगा तो दूसरा प्लेन 25,000 फीट पर ही उड़ेगा यही कारण है कि प्लेन आपस में टकराते नहीं है इंसान के सरीर की तचा पर 16 परत होती है जबकि होटों पर केवल 5 परत होती है जिस वज़ा से होट हलके गुलाबी रंगे दिखते हैं नमबर टू, सरीर में खून की कमी होने पर नियमित रूप से एक गिलास अनार का रस पीने से खून की कमी और कमजोरी दूर हो जाती है नमबर 3, हल्दी और पुराना गुर्ट छांच में मिलाकर सेवन करने से पथरी नश्ट हो जाती है नमबर 4, अगर कोई व्यक्ति मक्खन का सेवन करता है तो उसका बलड सर्कुलेशन अच्छा बना रहता है और तचा पर भी निखार आ जाता है नमबर 5, अगर आपको भोग नहीं लगती तो गरम पानी में काला नमक और निबू मिलाकर पीजिये भोग लगने लगेगी नमबर 6, अंगूर एक ऐसा फ़ल है जो कैंसर सेवस को बढ़ने से रोकता है और हाट अटेक के खतरे को कम करता है क्या आपको पता है एक मशली ऐसी है जो पानी में तैरती है, जमीन पे चलती है और हवा में उड़ती है अगर आपको इसके बारे में जानना है तो इस वीडियो के लास्त थक बने रहे है नमबर 1, विश्व की 70% मशली है प्रसांत महा सागर में पाई जाती है नमबर 2, दुनिया में सबसे ज़्यादा ओक्सिजन देने वाला पेड़ पीपल का पेड़ है नमबर 3, पेड़ पर लगने वाला सबसे बड़ा फल कटहल है नमबर 4, दुनिया का सबसे जहरीला पेड़ मैंचिनल का पेड़ है नमबर फाइब क्या आपको पता है गर नई नाम की मसली पानी में तैरती है जमीन पर चलती है और हवा में उड़ती भी है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल क्रियेटेन यू को सब्सक्राइब करें